एक सवाल केवल।
नमस्कार, मेरा नाम धीरज चौबे है। मैं सवाल कर रहा हूँ, अभी वर्तमान में बिहार की जातिगत जनगणना आई है और इस जनगणना पे मेरा सवाल यही है कि बिहार में जातिगत जनगणना जनगणना जो आई उसमें यादवों को ज़्यादातर प्रमुख लिया गया है सबसे ज़्यादा, और बिहार की स्थिति और या यूपी की स्थिति में यादवों और मुसलमानों की जो वोट बैंक है ये दोनों सपा और जेडीयू आरजेडी की मुख्य जो है वोटर हैं। तो क्या यूपी यूपी और बिहार के अलावा जो इन दो, ये दो पार्टी जो केवल जाति को, धर्म के अंदर जाति को बांट रहे हैं और ये जो bjp पार्टी है ये धर्म की बात कर रही है, ये दोनों मिलजुल के हमारे देश में ये जाति और धर्म में बांट रहे हैं, क्या इस तरह से हमारा देश का विकास संभव हो पाएगा?
नहीं, मुझे लगता है इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। देश अब जहां खड़ा है वहां जाति और धर्म की राजनीति की कोई जगह नहीं है। आपकी जाति या आपका धर्म आपके लिए सम्मान गौरव का विषय होना चाहिए, लेकिन जब आप वोट करने जा रहे हैं तो उस पार्टी को ही वोट करें। और मुझे लगता है कि डेवलपमेंट एजेंडे को सेंट्रल स्टेज में लाने का काम नरेंद्र मोदी ने किया है, इसमें कोई संदेह नहीं।
पूछे पूछिए पूछिए, आवाज आएगी बेटा, पूछो।
सर मेरा क्वेश्चन है, ये सारा मामला वुमेन रिजर्वेशन बिल एक्ट आने के बाद हुआ है। जब से, स्पेशल सेशन में ये आ, पास हुआ था उसके बाद ही सारा जाति गणना एंड ऑल का मामला सामने आया है। तो क्या ये उसी चीज़ को लेकर तूल पकड़ी जा रही है कि bjp को या फिर कोई और पार्टी इलेक्शंस में इलेक्शंस का अपना एक बना रहे हैं, एजेंडा बना रहे हैं, मुद्दा बनाना चाह रहे हैं कि जनगणना के आधार पर, क्योंकि सभी ने रिजर्वेशन एक्ट को हाँ तो बोल दिया है, बट वो इसी बात को मुद्दा बना रहे हैं क्योंकि अगर राजनीति है तो जातिवाद है।
मुद्दा बना रहे हैं, महिला आरक्षण का श्रेय ना मिल जाए क्या, इसीलिए नया मुद्दा लाया गया, सवाल है उनका। सज्जन
देखिए, ये अभी से नहीं, आप देखें कि ये जो बहुत सारी पार्टियां जो इसके विरोध में थी, ऐसा है कि महिला आरक्षण में जाति का प्रश्न जो लाना है वो उसको रोकने का एक बहाना था। सवाल समझिए, जो पॉलिटिकल रिजर्वेशन है, चाहे विधानसभा का हो लोकसभा के हो, उसमें होता क्या है, आप टिकट किसको देते हैं? जहां पे जिस जाति की संख्या ज्यादा होती है या किसी धर्म की ज्यादा होती है, तो अगर वहां से ओबीसी पुरुष जीत सकता है तो वहां से ओबीसी महिला क्यों नहीं जीत सकती है? ये तो सवाल, ये जो क्षेत्रीय पार्टियां हैं या जो विरोध कर रही वो ये कह रही हैं कि बिना आरक्षण के हम यादव बहुल क्षेत्र में गैर यादव को टिकट देंगे, ऐसा संभव है क्या? आप महिला आरक्षण में आप आरक्षण का प्रावधान रखें, जाति का प्रावधान रखें या ना रखें, आप किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी में उसी जाति से महिला या पुरुष को फील्ड करेंगे जिसकी संख्या ज्यादा हो। तो ये एक बहाना है उसको टालने का। इसका आप बहुत सारा परकटी महिला, ये महिला, वो महिला, ये पुरुषवादी मानसिकता है, महिला विरोधी मानसिकता है। जाति के न होने से महिला आरक्षण में कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
पूछिए।
नमस्कार सर, मेरा नाम साक्षी है और मेरा आपसे ये सवाल है कि जैसे जाति जनगणना करवाई गई है तो इससे क्या सारे नियम बदल जाएंगे? अगर हम बिहार में ब्राह्मणों की बात करें तो वहाँ पे ब्राह्मण सिर्फ तीन प्रतिशत है, तो ऐसे तो ब्राह्मणों को भी आरक्षण मिलना चाहिए।
देखिए, इसमें
एक बार भावेश जवाब दे दें इसका।
मेरे ख्याल से देखिए एक डिबेटेबल क्वेश्चन है, इसका धीरे धीरे देखेंगे बहुत सारे एक्सरे होगा, पूरी रिपोर्ट भी आने दीजिए, अभी बहुत सारे इसमें बहुत इफ़ एंड बट निकला निकाले जाएंगे। अभी मैं रिपोर्ट पूरी रात देख रहा था, उसमें यही था कि लगभग पाँच परसेंट जो जनरल क्लास है उसकी आबादी कम हुई है। अब उसमें बहुत सारे लूप होल्स निकाले जाएंगे, इसको एक बहुत सारे कहते हैं ना जातीय संघर्ष, वो बढ़ना लाजमी है। वो मुझे आप देख आप देखोगे कि थोड़े आने वाले दिनों में बिहार में अभी देखिए एक मुद्दा बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ दिन पहले ईबीसी को लेकर जो nitish kumar इतना राजनीति करते हैं, कुछ दिन पहले ईबीसी को तेली, धानुक और एक और तंबोली, ये तीन जातियों को उसमें शामिल किया गया था। उसकी एक बहुत बड़ी प्रोटेस्ट वहां पे चलती है। आप अलग अलग राज्यों में देखिए, एक एग्जांपल मैं और देता हूँ, कर्नाटका में कुछ इलेक्शन के टाइम में bjp ने अल्पसंख्यक रिजर्वेशन चार परसेंट उसको हटा के लिंगायत और वोकालिगा में बांट दिया था, उसको लेके भी बहुत सारे प्रोटेस्ट हुए थे। अभी महाराष्ट्र में आप देखिए जो मराठा आरक्षण को लेके चल रही, तो ये एक तरह का जातीय संघर्ष हमारे देश की रियलिटी है और वो बढ़ती जाएगी। और इस इशू के बाद जो जातीय सर्वे है इसके बाद और बढ़ेगी, अभी इम्प्लीमेंट होगी नहीं होगी, किस रूप में होगी, वो एक लंबा प्रोसेस है उसका।
इसको लेकर एक प्रचार जो कल से चल रहा है उस पर हर्षवर्धन जी का जवाब चाहते हैं। बिहार की जनगणना से जाति सर्वे से यह पता चला कि पिचासी परसेंट ओबीसी, एससी और एसटी मिलकर हो जाता है, पंद्रह परसेंट केवल अनारक्षित है, जिसमें अभी एक स्टूडेंट ने सवाल पूछा कि उसमें तीन परसेंट ब्राह्मण भी आते हैं। तो किसी ने लिखा कि पिचासी परसेंट के लिए पचास परसेंट कोटा है और पंद्रह परसेंट के लिए पचास परसेंट कोटा है। वो ये मान रहे हैं कि जो अनारक्षित है उनको वो पचास परसेंट जो अनकंटेस्टेड है वो कोटा हो गया उनके लिए।
कोटा हो गया।
नहीं, मुझे लगता है कि ये सवाल खूब पूछा जाना चाहिए। जब अनारक्षित कहते हैं तो इसका सीधा सा मतलब हुआ कि चाहे आपको कोटा मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, आप क्वालिटी वाले यानी नंबर पाएंगे तो वहां पहुंचेंगे, जब नंबर नहीं पाएंगे तो आपको हैंड होल्डिंग के लिए सरकार एफर्मेटिव एक्शन में आरक्षण देती है। लेकिन मैं फिर से कह रहा हूं, देश के नौजवानों को सोचना चाहिए आगे बढ़ना है या पिछड़ा होना है। आगे बढ़ने का मतलब जाति से मैं नहीं कह रहा हूं, ये सोचना चाहिए।
हाँ, नमस्कार सर, मेरा नाम रुपेश भारद्वाज है। अगर हम जातीय जनगणना और धर्म के नाम पर जो ये राजनीति हो रही है इसको साइड में रखकर मैं पूछना चाहूँगा कि 2024 में मोदी सरकार के सामने कौन है, विपक्ष का ऐसा कौन सा चेहरा होगा जो मोदी सरकार को टक्कर दे पाएगा?
ये तो विजय जी बता सकते हैं।
सर,
मोदी सरकार के खिलाफ और नरेंद्र मोदी के खिलाफ तो पूरा का पूरा विपक्ष एक एकजुट हो गया है, कहने के लिए अभी एकजुट हो गया जो इंडिया गठबंधन बना है। लेकिन जो भावेश जी का सर्वे बता रहा है वो आपके सवाल का जवाब है कि वहां पर भले ही दिखने में वो गठबंधन एक साथ हो गया हो, लेकिन नरेंद्र मोदी के मुकाबले में वो गठबंधन में कोई भी नेता और खुद गठबंधन भी लड़ाई में सामने नहीं है। अब वो लड़ाई आगे बढ़कर कैसे बदलेगी ये नहीं पता। जब चौंसठ परसेंट वोट एक शख्सियत को मिल रहे हो प्रधानमंत्री के तौर पर, या किसी जाति में अट्ठावन मिल रहे हो, किसी में पचास पचास परसेंट से कहीं भी कम नहीं है। तो जो पचास परसेंट से ज़्यादा वोट वाला हो उसके खिलाफ सब लोग मिलकर भी एक बड़ा गठबंधन नहीं बना पा रहे। और यही सारी एक्सरसाइज हो रही है जिसके लिए कि जातीय जनगणना की बात होती है, कभी कुछ और बात होती है, महिला आरक्षण में ओबीसी की बात हो रही है। तो अभी तो पहले मुद्दे को तलाश रहा है विपक्ष, जब मुद्दा तलाश लेंगे फिर नेता तलाशेंगे, फिर नेता
जी सर, नेता भी क्या आपको लगता नहीं कि इस सर्वे से साफ है कि कहीं जो भी चैलेंजर है नरेंद्र मोदी का, भले ही गैप कितना भी हो, लेकिन क्या वो राहुल गांधी नहीं है?
जी।
अगर इकसठ परसेंट पर नरेंद्र मोदी है पसंद, हाँ
नहीं, राहुल राहुल गांधी सर, राहुल गांधी चैलेंजर हैं, लेकिन मैं एक छोटी सी बात जोड़ दूं, मेरे को अक्सर कई बार होता है कि कहा जाता है कि विजय त्रिवेदी गणित में बहुत कमजोर हैं, पहले दो और दो आठ बोलते थे, टू प्लस टू एट बोलते थे, आजकल मैं छः बोलने लग गया तो ठीक हो गया हूँ मैं गणित में। तो 21 परसेंट का चैलेंजर 60 परसेंट से चैलेंज कैसे करेगा?
नहीं, लेकिन राहुल गांधी को सब नेता मान लें, इसमें बुराई कहाँ दिखती है? क्यों अहंकार होना चाहिए दूसरे नेताओं में? अगर किसी के पास सबसे बड़ा हिस्सा है तो उसे निश्चित तौर पर नेता मानना चाहिए, और विपक्ष के नेता के तौर पर राहुल गांधी, इसमें कोई संदेह नहीं।
भावेश,
ये आपको लग रहा है विपक्षी
नहीं,
नहीं, फिर भी आप देखिए
गठबंधन में?
नंबर बता रहे हैं।
नेशनल जिस तरह की congress पार्टी के स्ट्रक्चर है पूरे, आप देखिए bjp के बाद वही एक पार्टी है जो लगभग हर राज्यों में है, पुरानी पार्टी है। तो राहुल गांधी का एक चैलेंजर होना दिखता भी है, क्योंकि वो हर राज्य में congress एग्जिस्ट करते हैं, भले एक सीटें दो सीटें या एक बड़ी पार्टी लगभग हर राज्य में। बाकी आप किसी भी रीजनल पार्टी को देख लीजिए, ममता की पार्टी बंगाल के बाहर कुछ नहीं कर सकती। जेडीयू खुद देखिए जो ओबीसी राजनीति को लेकर इतनी करिए, आप पूरे ओबीसी की राजनीति लगभग हर राज्यों में होते, लेकिन बाकी राज्यों में उनकी एग्जिस्टेंस नहीं है। उसी तरह nitish kumar को, इसके बाद अखिलेश यादव को देख लीजिए, यूपी के बाहर उनका कोई वर्चस्व नहीं है। तो जितने भी रीजनल ब्लॉक्स हैं वो जो इंडिया गठबंधन के हैं वो अपने अपने राज्यों में मजबूत हैं, लेकिन राहुल गांधी के साथ ये एक प्लस पॉइंट है कि वो लगभग हर राज्य में अपने साथ एक वोट बैंक रखे।
अब राहुल गांधी ये गैप कितना कम कर पाएंगे नरेंद्र मोदी से?
लेकिन 303 और 50 का।
सर ये इस बात पर।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।